हर हर महाँ देप सब सन कहा बुझाई बिधी धन जी निधन तब होई जम्व सुक्र सम्भूत सुत यही जीत ही रन तोई ब्रह्मा जी ने सब को समझा कर कहा इस दयत की मिरत्य तब होगी जब सिब जी के बीर से पुत्र उत्पन हो उसको युद में वही जीतेगा मौर का हाँ सुने कर उपाई कोई है इश्वर करेंता आई सती जोता जी दक्ष मक देहा जन्मी जाई ही मान चल देहा मेरी वास सुनकर उपाई करो इश्वर सायता करेंगे और काम हो जाएगा सती जी ने जो दक्ष के यग में देह का त्याग किया था उन्होंने अभी मान चल के घर जाकर जन्मी लिया है उन्होंने सिवजी को पती बनाने के लिए तब किया है इधर सिवजी सब छोण चाण कर समाधी लगा वैठे हैं यद्यप है तो बड़े असमंजस की बात तद आप मेरी एक बात सुनो पटवाव काम जाई सिव पाही करई छोग संकर मन माही तब हम जाई से वहीं सिरु नाई करिवाव भिवाव भरिटाई तुम जाकर काम देव को सिवजी के पास भेजो वो सिव जी के मन में छोब गुत्पन करे उनकी समाधी भं करे तब हम जाकर सिव जी के चड़ों में सिर्रक देंगे और जब अजस्ती उन्हें राजी करके विवाव करा देंगे यही भी धि भले ही देव हित होई मत अतिनीक कहाई सब कोई इस प्रकार से भले ही देवताओं का हित हो और तो कोई उपाय नहीं है सब ने कहा इयह सम्मती बहुत अच्छी है फिर देपताओं ने बड़े प्रेम से इस्तुती की तब भी सम पांचवान धारान करने वाला और मचली के चिन्न युक्त धोजा वाला काम देव प्रकट हुआ सुरन कही निज भी पति सब सुनी मन की नी बिचार संभू बिरोद न कुशल मोही भी हसी कहे हूँ हसमार देपताओं ने काम देश से अपनी सारी भी पति कही सुनकर काम देव ने मन में बिचार किया और हसकर देपताओं से यों कहा कि शिप जी के साथ बिरोद करने में मेरी कुशल नहीं है तदफिक रब मैं काज तुमारा सुर्तिके परम धरम उपतारा परहित लागित जई जो देही संतत संत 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 ही तेही तदाप मैं तुम्हारा काम करूंगा दूसरे के उपकार को परम धर्म कहते हैं जो दूसरों के हित के लिए अपना स्रीर स्याग देता है संत सदा उसकी बढ़ाई करते हैं असकाई चले उसा बही सिरुनाई सुमन धनुस करी सहित साहाई चलत मार असह दै बिचारा सिव भी रोधी धुब मरनु हमारा यों कहे और सब को सिर नवाकर काम देव अपने पुस्त धनुस को हाथ में लेकर सहाई कों के साथ चला चलते समय काम देव ने हर्दे में ऐसा विचारा कि सिव जी के साथ बिरोध करने से मेरा मरन निश्चित है तब आपन प्रभा उबिस्तारा निजबा सकीन सकल संसारा कोपे हुजबा ही बारिचर के तू छन्म हुमिचे सकल सुति से तू तब उसने अपना प्रभा पहलाया और समच संसार को अपने बस में कर लिया जिस समय उस मचली के चिन्न को दोजा वाले काम देव ने कोप किया उस समय छड़बर में तो बेदों की सारी मर्यादा मिट गई ब्रह्मचर्ज व्रत संजम नाना दीरज धर्म ग्यान भी ग्याना सदाचार जप जोग विरागा सभै विवेक गटक सभु भागा ब्रह्मचर्य नियम नाना प्रकार के संयम धीरज धर्म ग्यान भी ग्यान सदाचार जप योग विराग आदी विवेक की सारी सेना डर कर भाग गई आगे विवेक सहाय सैस सो सुभट संजुग मही मुरे सद ग्रंत परवक कंदर निमहु जाई तै अब सर दुरे पोनिहार का कर सार हो रखवार जग कर भर उपरा गुई मात के ही रतिनात जय ही कहूं पोपी कर धन सर धरा बिवेक अपने साइकों सहीद भाग गया उसके योद्धा रण भूम में पीट दिखा गए उस समय बे सब सद ग्रंत रूपी परवत की कंदराओं में जाचिपे अर्थात ग्यान बैराग सैयम नियम सदाचार आदी ग्रंतों में ही लिखे रह गए उनका आचरन छूट गया सारे जगत ने खलवली मच गई और सब कहने लगे हे बिदाता अब क्या होने वाला है हमारी रक्षा कौन करेगा ऐसा सिरवाला कौन है जिसकी लिए रति के पती कामदेब ने कोप करके हाथ ने धनुदवान उठाय ये सजीब जग अचर चर नारी पुरुस असनाम ती निज निज मर जाद ताजी भय सकल बस काम जगत में इस्तरी पुरुस संग्यावाले जितने चर अचर प्राणी थे वे सब अपनी अपनी मर्यादा छोड़ कर काम के वस हो गए हर हर महों देव हुआ हुआ है